स्टूडेंट्स तो कोशें नमबर 7 तक हमने कर लिए हम कोशें नमबर 8 करेंगे राइट दे ग्रेटेस्ट एन स्मॉलेस्ट 7 डिजिट नमबर यूजिंग डिजिट 3,8,2,5,6 यानि कि हमको 7 डिजिट नमबर लिखने हैं और किसका यूज़ करना है 3,8,2,5,6 का हमें यूज़ करना है यू में रिपीट 2 डिजिट आप तो डिजिट को रिपीट पी कर सकते हैं ठीक है अगर आपको जरूरत हो तो लेकिन इसमें जरूरत है तो हम रिपीट करेंगे ठीक है तो चले स्टार्ट करते हैं कोशें नमबर 8 तो कौन-कौन से डिजिट हमको दे रखी है 3 8 2 5 and 6 यह डिजिट हमको कोशन में दे रखी है तो इन ही का यूज़ हम करेंगे तो एक बार तुमको क्या लिखना है smallest 7 डिजिट ठीक है और एक बार मों क्या लिखना है greatest 7 डिजिट ठीक है तो एक बार मों smallest 7 डिजिट लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं 2 2 3 3 5 6 8 काउंट कीजिए कितने हो गई 1234567 हो गई न 7 ठीक है तो और हमने क्या किया है जो यह दो डिजिट से हमारी 2 और 3 इसको हमने एक से दो बार रिपीट किया है ठीक है और greatest 7 डिजिट हमको लिखनी है तो smallest में तो हमने smallest डिजिट को रिपीट किया था ठीक है और greatest डिजिट को रिपीट करेंगे तो greatest डिजिट कौन थी हमारी एट है तो एट को में टू टैम से पीट करेंगे और 6 5,3,2 यह मान हो जाएगा ओकी